So hey guys, this is Sahil and I welcome your notebook. इस वीडियो में हम इंस्टॉल करेंगे code editor that is also known as IDE, जिसका फुल फॉर्म होता है integrated development environment. C programming language के लिए हम यूज़ करने वाले हैं code blocks. So search bar में सिंपली आपको टाइप करना है कोड ब्लॉक्स। जैसे ही आप एंटर करेंगे यहाँ पर आपको एक लिंक देखने को मिलेगी code blocks dot O R G. उस लिंक पर क्लिक करने के बाद आप कोड ब्लॉक्स की ऑफिशियल वेबसाइट पर मूव कर जाएंगे। अब यहाँ पर आप लेफ्ट साइड में कुछ लिंक्स देख सकते हैं, news, features, downloads, user manuals. तो यहाँ पर आपको डाउनलोड्स की लिंक पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डाउनलोड द बाइनरी रिलीज। अब आपको इस लिंक पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको सारे सेटअप देखने को मिल जाते हैं। डिपेंडिंग ऑन योर प्लेटफॉर्म आप किसी भी एक सेटअप को चूज कर सकते हैं। यहाँ पर मेरे पास विंडोज़ है तो मैं विंडोज़ पर क्लिक करूँगा। विंडोज़ पर क्लिक करने के बाद मुझे काफ़ी सारी लिंक्स देखने को मिल रही है, लेकिन मुझे जो सेटअप इंस्टॉल करना है वो है डॉट ई एक्स ई फाइल और वो है min G W setup dot E X E. Min G setup dot E X E को इंस्टॉल करने के लिए आपको पहले लिंक पर क्लिक करना है। लिंक पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे ये आपसे पूछेगा उस फोल्डर का नाम जहां पर आप अपना सेटअप इंस्टॉल करना चाहते हैं। तो मैं इसे डिफ़ॉल्ट रहने देता हूँ, सेव पर क्लिक करता हूँ। अब आपका इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो चुका है। अब क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है तो मैं फ़िलहाल के लिए इसे कैंसिल कर रहा हूँ। आपको पूरा इंस्टॉल करना है। यहाँ पर मेरा setup dot E X E already install हो चुका है। तो मैं इसे डबल क्लिक करके एग्जीक्यूट करूँगा। अब यहाँ पर ये सेटअप आपसे कुछ सवाल पूछेगा, आपको बस नेक्स्ट और I agree पर क्लिक करते जाना है। तो मैं नेक्स्ट करूँगा, फिर I agree करूँगा, फिर नेक्स्ट करूँगा, फिर मैं करूँगा अपनी डिफ़ॉल्ट लोकेशन पर सेटअप को इंस्टॉल। इंस्टॉलेशन प्रोसेस शुरू हो चुकी है। थोड़ा सा टाइम लेगा क्योंकि सेटअप काफ़ी बड़ा है। नाउ यहाँ पर हमारा कोड ब्लॉक्स इंस्टॉल हो चुका है और ये पूछ रहा है क्या आप कोड ब्लॉक्स को रन करना चाहते हैं। तो मैं सिंपली क्लिक करूंगा येस पर। तो मुझे करना है नेक्स्ट एंड देन फिनिश। यहाँ पर आप देख सकते हैं डेस्कटॉप पर कोड ब्लॉक्स का आइकन बन चुका है। फर्स्ट टाइम ये थोड़ा सा टाइम लेता है स्टार्ट होने में क्योंकि ये चीज़ों को सेटअप करता है। सो ये है हमारा कोड ब्लॉक्स। फिलहाल के लिए आप नीचे वाले इस पोर्शन को क्लोज कर सकते हैं और हो सकता है कि आपको आपकी IDE कुछ इस तरह से दिखे। यहाँ पर आपको ऊपर काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल सकते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली इस पर राइट क्लिक करेंगे आप और यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस दिख जाएंगे। तो आपको कंपाइलर और मेन को छोड़कर बाकी सारे ऑप्शंस को अनचेक कर देना है। यहाँ पर मैं सारे ऑप्शंस को अनचेक कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास सिर्फ कंपाइलर और मेन चेक है, इन्हीं की हमें ज़रूरत होने वाली है आगे आने वाले वीडियोस में।
तो इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में लिखेंगे हम अपना पहला प्रोग्राम और देखेंगे कंपाइलेशन और ऑब्जेक्ट कोड के बारे में। Till then stay safe, keep learning.